Yo what's up guys welcome back to another brand new game play video हाँ तो भाई यार, आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Car For Sale का एंड्रॉइड वर्जन और ये इस सीरीज़ की दूसरी वीडियो है। अगर भाई आपने पहली वीडियो नहीं देखी तो भाई उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। वेल गाइस यार, जैसा कि आप लोग जानते हो कि इस गेम में सिंपली कार को बाई और सेल करना होता है। लेकिन लेकिन लेकिन
अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है।
भाई यार, ये कार को बेचने और खरीदने वाला काम भी हमसे ठीक तरह से नहीं हो पाया था।
क्या बात कर रहे हैं?
अरे हाँ यार, पिछली वीडियो में मैंने जो गाड़ी खरीदी और बेची थी उसमें यार मुझे तगड़ा लॉस हो गया था।
What?
हाँ भाई, इसलिए आज हम जा रहे हैं ऑक्शन में। वहाँ पर ढेर सारी कार आती हैं सेल होने के लिए और हमारे पास है नाइन थाउज़ेंड डॉलर्स। बट यार इस बार मुझे पैसे ध्यान से खर्च करने होंगे क्योंकि यार मैं इस बार नहीं चाहता कि मेरा फिर से लॉस हो। ओके गाइज, मैं आ चुका हूँ ऑक्शन वाली जगह पर और आप देख ही सकते हो कि यहाँ पर ढेर सारी कार्स और उनके ओनर्स हैं। तो चलो यार चल के देखते हैं कि अपने बजट में कौन सी कार आती है। अरे भाई साहब, ये अंकल तो अपनी कार तेरह हजार डॉलर में बेच रहे हैं। रुको बगल वाले से पूछते हैं। हाँ तो भाई यार, इन अंकल जी की कार है पांच हजार डॉलर की, जो कि यार मेरे बजट में है। और यार इसका कलर देखो रेड है, इनसे भी पूछ लेते हैं। भाई यार इनकी कार की कीमत है छह हजार डॉलर, मतलब कि यार ये दोनों रेड वाली कार मेरे बजट में है। लेकिन यार हम फिर भी और गाड़ियां देख लेते हैं, शायद इनसे भी अच्छी कोई हमें मिल जाए। जैसे कि इन मैडम की कार थी एट थाउजेंड डॉलर की। बट यार यहाँ पर तो ढेर सारी कार्स हैं। रुको इन मैडम से पूछते हैं कि इनकी कार कितनी कीमत की है। इनकी आठ हजार डॉलर की है, मतलब ये भी मेरे बजट में है। इनसे भी पूछ लेते हैं। ओ भाई इनकी नाइन थाउजेंड डॉलर की है। लेकिन भाई यार अभी हमारे अंदर थोड़ी और खुजली है। रुको इनसे भी पूछ लेते हैं कि इनकी कार कितने, ओ भाई तेरह हजार डॉलर की। वेल गाइस यार ऑक्शन में आई हुई जब तक मैं सभी गाड़ियों की प्राइस नहीं जान लूंगा तब तक मैं कोई भी कार परचेज नहीं करूंगा। और यार इस पूरे ऑक्शन में जो सबसे सस्ती कार है वो है इन अंकल जी की। इस कार की कीमत है पांच हजार आठ सौ तैतीस डॉलर। लेकिन मैं अभी अंकल जी से बार्गेनिंग करने वाला हूं और इसकी कीमत मैं पांच हजार सात सौ डॉलर लगाऊंगा। अब देखते हैं अंकल जी अपनी कार देंगे या नहीं। अरे भाई अंकल जी तो यार भग गए अपनी कार मुझे देकर। अब भाई यार मेरे पास बचे हैं तीन हजार तीन सौ सत्तर डॉलर और इन अंकल जी की कार है छह हजार पाँच सौ साठ डॉलर की। अब यार मैं सोच रहा हूँ इनसे भी थोड़ी बार्गेनिंग कर ली जाए और यार मैं इनकी कार मांग रहा हूँ तीन हजार तीन सौ साठ डॉलर में। अगर ये भी दे देते हैं तो भाई यार मैं ऑक्शन से सीधे दो गाड़ियां लेके जाऊंगा। अबे यार इन अंकल जी ने तो सीधे मना कर दिया। चलो कोई बात नहीं, अपने पास ये गाड़ी तो है, चलो इसी को जल्दी से लेकर चलते हैं अपनी ऑफिस की तरफ। और अगर भाई यार ये गाड़ी सही से बिक जाती है, मतलब कि अगर इसमें मुझे प्रॉफिट हो जाता है तो भाई मैं वापस से ऑक्शन में आऊंगा, क्योंकि यार अभी भी यहाँ पर बहुत सी अच्छी गाड़ियां हैं जिन्हें मैं कम दाम में खरीद कर ज्यादा प्रॉफिट के साथ में बेच सकता हूँ। फिलहाल तो भाई यार ये जो मैंने गाड़ी खरीदी है ये ना सिर्फ अच्छी दिख रही है बल्कि अच्छी चल भी रही है। तो चलो यार जल्दी से इसे अपनी ऑफिस की तरफ ले चलते हैं। भाई यार ये देखो गाड़ी का इंटीरियर जो कि ठीक ठाक ही है और भाई यार गाड़ी की स्पीड भी ठीक ठाक ही है। और यार जब मैंने इस गाड़ी को उन अंकल जी से परचेस किया था तब इसमें 60 फ्यूल था, जो कि यार काफी ज्यादा था। मतलब कि भाई यार उन अंकल जी से हमारी एक अच्छी डील हुई थी। ओके गाइस फिलहाल तो हम लोग अपनी ऑफिस पहुंच चुके हैं, लेकिन यार मैं कार को कार पेंट की साइड लेके जा रहा हूँ। वैसे तो यार रेड कलर में अपनी कार अच्छी लग ही रही है, लेकिन यार फिर भी मैं इसका कलर चेंज करवाना चाहता हूँ। क्या पता कलर चेंज करवाने से इसका प्रॉफिट बढ़ जाए। हाँ तो डीजे वाले बाबू, ओ बाबू, अरे यार इसका कलर चेंज कर दो। हाँ तो भाई यार इसका मैं कलर रेड से चेंज करवाकर ब्लैक करवा दे रहा हूँ। और भाई यार आप लोग अब इसका लुक देखो, रेड कलर में तो यार ये अच्छी दिख ही रही थी, लेकिन यार देखो ब्लैक कलर में भी कितनी धांसू लग रही है। डीजे वाले बाबू को शुक्रिया बोलकर हम अपनी गाड़ी को ले चलते हैं ऑफिस की तरफ। भाई यार मुझे ये आइडिया नहीं था कि उस ऑक्शन में इतनी अच्छी गाड़ी भी मिल सकती है। और यार भला हो उन अंकल जी का जिन्होंने यार मेरे बार्गेनिंग करने पर भी अपनी गाड़ी दे दी। लेकिन यार वो बगल वाले अंकल जी भी दे देते तो यार मेरे पास दो गाड़ियां होती। चलो खैर अभी तो अपने पास है ये, अब जल्दी से इसको बेचने की तैयारी करते हैं। सबसे पहले तो यार मैं गाड़ी को अच्छे से पार्क कर देता हूं ताकि कस्टमर को कोई भी दिक्कत ना हो। ओके गाइस तो फाइनली अपनी गाड़ी पार्क हो चुकी है और यार इसको जल्दी से अब सेल पर लगाते हैं। बट यार मैं इसे बेचना नहीं चाहता क्योंकि यार ये मुझे काफी ज्यादा पसंद आ गई है, लेकिन यार अब करना तो पड़ेगा। चलो यार जल्दी से इसको लगाते हैं सेल पर। भाई यार इसे मैं खरीद के लाया था पांच हजार सात सौ डॉलर की और यार मैं इसकी प्राइस अब चेंज करने वाला हूँ। कार के ऊपर यार मैंने पेंट भी कराया था जिसमें यार कुछ मनी खर्च हुआ था, तो यार मुझे उसका भी प्रॉफिट निकालना है, इसलिए यार मैं कार की प्राइस रखने वाला हूँ दस हजार डॉलर। और अब फाइनली इसको लगा देते हैं सेल पर। और बस अब हमें इसके आगे कुछ नहीं करना है, अब जो भी करेंगे वो तो कस्टमर करेंगे। ओके गाइज यार अब अपन लोग यहाँ से चलते हैं, कस्टमर आने का थोड़ा सा वेट करेंगे। और हाँ भाई यार इस गेम में जो कैरेक्टर है यानी कि जो लोग हैं वो काफी ईमानदार हैं। मैं यार अपनी ऑफिस को दिन भर ऐसे ही खुला छोड़ देता हूँ, कोई भी किसी चीज की चोरी नहीं करता है। ओके गाइज ये जगह देखो, यहाँ पे कई सारी पुरानी कार्स पड़ी है, मतलब कि आप इसे कार्स का ग्रेवयार्ड भी बोल सकते हो। अब यार ये जगह एक्चुअली में गेम में क्यों है ये तो मुझे नहीं पता, बट हाँ मेरे को यार एक थोड़ा सा आइडिया है कि ये जो अंकल आपको दिखाई दे रहे हैं इनसे हम लोग पुरानी कार्स को परचेज कर सकते हैं और उनकी रिपेयरिंग वगैरह करा कर वापस से सेल कर सकते हैं। इसके बारे में भाई यार हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल तो यार चलते हैं हम अपनी ऑफिस की तरफ। अब यार देखो यहाँ पर कई सारे कस्टमर, अरे यार सिर्फ दो कस्टमर हैं। चलो कोई ना, इन्हीं दो कस्टमर से बात करके देखते हैं। हाँ तो पहले इन गंजे वाले अंकल जी से पूछते हैं, ये तो यार अपनी कार नौ हजार छह सौ सैंतीस डॉलर में खरीदना चाहते हैं। चलो यार बगल वाले से भी पूछ लेते हैं ये कितनी कीमत दे रहे हैं। अरे भाई यार ये तो नौ हजार चार सौ पैंसठ दे रहे हैं। यार ये गंजे वाले अंकल जी तो ऑलमोस्ट टू हंड्रेड डॉलर ज्यादा दे रहे हैं। तो चलो यार इन्हीं को गाड़ी बेच देते हैं क्योंकि यार यहाँ पर और तो कोई कस्टमर है नहीं। एक सेकंड एक सेकंड, इधर भाई यार एक कस्टमर आया, चलो यार इससे भी बात करके देखते हैं। भाई यार ये बंदा दे रहा है नौ हजार आठ सौ बारह डॉलर। रुको एक बार अंकल जी के चेक करे। अरे यार अंकल जी तो दो सौ डॉलर कम दे रहे हैं। हाँ भाई तू ले जा, चल जल्दी से ले जा गाड़ी।
ओके गाइस, तो हमने 5700 डॉलर वाली गाड़ी को 9812 डॉलर में बेच दिया है। मतलब कि यार हमारा प्रॉफिट ठीक ठाक ही है। गेम की स्टार्टिंग में हमारे पास थे 9000 डॉलर और अब हो चुके हैं 12007 डॉलर। मतलब कि भाई यार हमें पूरे के पूरे 3007 डॉलर का प्रॉफिट हुआ है। और भाई यार अब हम वापस से आ चुके हैं ऑक्शन वाली जगह पर, क्योंकि यार यहाँ पर मुझे एक कार और पसंद आई थी। भाई यार देखो इन अंकल जी की गाड़ी अभी तक नहीं बिकी है। हाँ तो भाई यार हमें जो कार पसंद आई थी वो थी इन मैडम की। वेल गाइस यार इस कार को मैंने 8228 डॉलर में परचेस कर लिया है। और भाई यार इस कार का नाम है BMW E three six. Well guys यार इस गेम में जो कार्स के नेम होते हैं वो यार गलत लिखे रहते हैं, इसलिए भाई यार मुझे पिछली वाली कार का नेम नहीं पता था। लेकिन भाई यार इसकी स्पीड पिछली वाली कार की स्पीड से बहुत ज्यादा है। ऑक्शन वाली जगह से मैं अपनी ऑफिस तक सिर्फ 12 सेकंड में आ गया। और भाई आप लोग देख ही सकते हो इसकी ड्रिफ्ट कितनी ज्यादा औसम है। तो चलो यार जल्दी से इसको भी ले चलते हैं कार पेंट में, क्योंकि भाई यार मैं इसका भी कलर चेंज कराना चाहता हूँ। यार कलर चेंज कराने से प्रॉफिट ज्यादा होता है। ए डीजे वाले बाबू जल्दी से यार इसका भी कलर चेंज कर दो। वैसे तो भाई यार ये व्हाइट कलर में ठीक ही लग रही थी, लेकिन भाई यार ब्लैक कलर में देखो ये कितनी ज्यादा औसम लग रही है। ओके तो डीजे वाले बाबू जल्दी से इसमें ब्लैक कलर कर दो। अबे ये क्या कर दिया? अरे भाई यार इसने रेड कलर कर दिया। भाई यार ये चोमू दिन भर कान में हेडफोन लगाया रहता है, इसलिए यार मेरी बात इसने ठीक से सुनी नहीं। इसकी तो मैं पगार काट लूंगा। फिलहाल तो भाई यार हम अपनी गाड़ी को ले चलते हैं ऑफिस में सेल पर लगाने के लिए। बट यार ब्लैक कलर में गाड़ी कुछ ज्यादा ही सुंदर लग रही थी और यार ये रेड कलर में इतनी अच्छी नहीं लग रही है, इससे ज्यादा तो अच्छी व्हाइट कलर में ही लग रही थी। अब यार मैं वापस से इसका कलर नहीं चेंज कराने वाला, अब इसको जैसी है वैसी ही मैं सेल पर लगा दूंगा। बट यार अभी तक मैंने जितनी भी कार परचेज करी है उनमें से ये वाली कार मुझे सबसे ज्यादा फास्ट लगी और यार मैं इसे ठीक तरह से कंट्रोल भी नहीं कर पा रहा हूँ। वेल गाइस यार इस कार को मैं इस वाली वीडियो में नहीं सेल करूंगा, इसको भाई यार मैं सेल करूंगा अगली वाली वीडियो में। और यार इसकी प्राइस आप लोगों को डिसाइड करनी है, तो यार जल्दी से कमेंट करके बताओ कि मैं इसे कितने डॉलर्स में बेचूं जिससे मुझे प्रॉफिट हो। और भाई यार मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं इसे 8228 डॉलर में खरीद के लेके आया था। वेल गाइस यार वीडियो को इधर ही खत्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो भाई यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ भाई यार कमेंट करके जरूर बताना कि इस कार की प्राइस क्या होनी चाहिए।